तो गाइस देखिए मैं आज आपको दिखाना चाह रहा हूँ, ये जो आप बीम देख रहे हैं, ये ये बीम ये बीम है, ये मिस्त्री बांध रहे हैं, ये बीम मिस्त्री जी, जबकि ये गलती क्या कर रहे हैं? गलती ये है कि ये घुंडी, ये देख रहे हैं आप, ये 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 जो रिंग की कुंडियाँ होती है, इतनी छोटी छोटी नहीं होती हैं, ये ये छोटी नहीं होती है, जबकि ये शेयर को नहीं रोक पाएगा और ये इस तरीके से नुकसान करेगा। तो नुकसान जो है आलमोस्ट जिसका भी हो, चाहे contractor का हो, ये रिंग की स्पेसिंग देखिए आप, ये रिंग की गुंडी देखिए, जबकि ये सारी रिंग की गुंडियाँ जो है 45 एंगल पे इस तरीके से मोड़ी जाती है, लेकिन ये एक भी उस प्रकार से नहीं मोड़ा गया है। ये टोटल ही नुकसान है। ये ये जब आप देखेंगे ये एल को, ये एल देख रहे हैं आप, ये कितनी छोटी छोटी एल है, जबकि ये L L D plus ten D के हिसाब से, डेवलपमेंट लेंथ के हिसाब से ये एल को बनाया जाता है। रिंग की स्पेसिंग और उसके अकॉर्डिंग ये छोटे छोटे गुंडियाँ जो है आपको बहुत ज़्यादा नुकसान देने वाला है। जब आपका अर्थ क्यूक आता है तो उस समय ये आपको शेयर को रोक नहीं पाता, यानी कि एक सरिया को अगर देसी भाषा में कहूँ तो रोक नहीं पाएगा, ये खुल जाता है। तो इस तरीके की गलती से आप सीखें ताकि अपने घर और मकान का नुकसान ना करें। किसी के द्वारा भी बहुत ज़्यादा ही पैसे लगाने पड़ते हैं घर के लिए, लेकिन आपको मैं एक चीज़ और दिखाता हूँ। ये रिंग देख रहे हैं आप, ये कॉलम, एक भी कॉलम का सरिया जो है अल्टरनेट नहीं किया गया है। इससे होगा क्या कि जब आप ऊपर ओवरलैप करेंगे तो आपका सारा ज्वाइंट नुकसान देगा। और सबसे बड़ी गलती देखिए आप, ये देख पा रहे होंगे, ये देखिए, ये ये सारा सरिया एक जगह लैप दे रहे हैं, जबकि लैप का मतलब होता है कि इस वाली पैनल की एल बाई थ्री के अकॉर्डिंग वहाँ पे लैप होना चाहिए और उधर से होना चाहिए। तो लैप को हमेशा अल्टरनेट करें ताकि आपका घर और बीम जो है प्रॉपर तरीके से रहे, नहीं तो जहाँ से भी बैठेगा आपका वहीं से नुकसान करेगा। तो मिस्त्री और ठेकेदार के थ्रू बनाए हुए घर का नुकसान आप न भुगतें। काम करते समय ध्यान रखें ताकि आपका प्रोजेक्ट प्रॉपर तरीके से कंप्लीट हुए। दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो आप वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।